हेलो भीवर मैं निशाइत अहमद आपका स्वागत करता हूँ आपके अपने ही चैनल जीएस ऑनलाइन पर इस वीडियो में हम हिस्टरी से जो के किलाश टेन थका है मौश्ट भी भी आई दोसरा पार्ट है आप इसको देखना ना भूलें समाजवाद एवंग साम्यवाद इससे पहले आपको एक पार्ट और अप्लोड हो चुका है योरप में राश्टवाद का उधर यदि आपने उ इसक्रिप्सन में उसका लिंक के दिया हुआ है आप उसको देख सकते हैं इस वीडियो में दोसरा चेप्टर जो के किलाश टेन थका है समाजवाद एवंग साम्यवाद उससे जितने भी मौश्ट भी भी आई अबजेक्टिव कोशन बन सकते हैं और जो प्रिवियस यानि प कोशन नमबर एक है पहला परशन है रूष में किर्शक दास परठा का अंत कब हुआ रूष में किर्शक दास परठा का अंत कब हुआ ओफसन अ है अठारा सोगजट इसवी और तो इसका सही जो है एंसर 1861 जो के option number A है A right हो जाएगा अगला पुरशन है दो नमबर में रूस में जार का अर्थ क्या होता है रूस में जार का अर्थ क्या होता है option A है पानी का बर्तन, option B है पानी रखने का मिट्टी, option number C है रूस का सामन्त और option number D है रूस का समराट तो दो का सही आफ़सन जो है रूस का समराट यानि रूस का राजय को वहां कहते हैं जार वहां का जार का अर्थ होता है रूस का समराट इसलिए इसका आफ़सन नमबर B राइट हो जाएगा अगला परशने है तीन नमबर में कारल मास्क का जन्म कहा हुआ था option A है England, option number B है Germany اور option number C है Italy اور option number D है Rus कारल मास का जर्म जर्म कहां हुआ था तो तीर नमबर का सही option जो है option नमबर B राइट हो जायगा जो कहे Germany Germany में कारल मास का जर्म हुआ था अगला परेशन है चार नमबर में साम्यवादी शासन का पहला परियोग कहा हुआ था ये 2017 में पूछा हुआ कोशन है और 2011 में भी ये कोशन पूछा गया है साम्यवादी शासन का पहला परियोग कहा हुआ था आफसन A है रूस, आफसन नमबर B है जापान, आफसन नमबर C है चीन और आफसन नमबर D है कुयूबा तो चार का सही आफसन जो है वो आफसन नमबर A जो के रूस है सही हो जाएगा अगला प्रशन है पांच नमबर में निम्नांकित में कौन यूरोपियन समाजवादी नहीं था निम्नांकित में कौन यूरपियन समाजवादी नहीं था ओफसन नमबर A है लुई बला ओफसन नमबर B है सेंट साइमन और ओफसन नमबर C है कारल मास्क और ओफसन नमबर D है राबर्ट ओवन तो पांच का ओफसन नमबर C राइट हो जाएगा Carl mask इसलिए 5 का Сी option राइट हो जाएगा अगला परशन है च्छे नंबर में war and peace किसकी रचना है war and peace किसकी रचना है Carl mask ओफशन नंबर B है !टारस्ट टाय किसकी और दो PRESकी और ऑफशन नंबर D है अंगियलस war and peace किसकी रचना है बहुत मौश्ट भीवियाई कोश्चन है यह 2014 में भी पूछा गया है वार एंड पीस किसकी रचना है और 2019 में भी यह कोश्चन पूछा गया है और 2020 के लिए मौश्ट भीवियाई कोश्चन है यह छे नमबर वार एंड पीस किसकी रचना है तो ये कार्ल मास की रचना इसलिए इसका आफसर नमबर A राइट हो जाएगा अगला प्रशन है साथ नमबर में बोल शेविक करांती हुई बोल शेविक करांती कब हुई ये 2012 और 2018 में पूछा हुआ कोश्चन है आफसर नमबर A है फरवरी 1917 इसवी और आफसर नमबर B है नॉमबर 1917 इसवी और आफसर नमबर C है अपरील 1917 इसवी और आफसर नमबर D है 1905 इसवी तो नॉमबर 1917 इसवी में बोल शेविक करांती हुई थी इसलिए इसका आफसर नमबर B राइट हो जाएगा अगला परशन है आठ नमबर में लाल सेना का गठन किसने किया था लाल सेना का गठन किसने किया था आफसन A है कार्लमास, आफसन नमबर B है इस्टालीन और आफसन नमबर C है ट्राट्सकी और आफसन नमबर D है क्रेंसकी तो आठ नमबर का सही ओफसन जो है ओफसन नमबर C राइट हो जाएगा ट्राट्स की अगला परशन है नौ नमबर में लेनीन की मिर्तियू कब होई लेनीन की मिर्तियू कब होई तो 1924 इसी में लेनिन की मिर्ती होई थी इसलिए इसका option number D right हो जाएगा आपके लिए एक note से है कि NCRT किलाश 13 का chapter by chapter आप हमारे वीडियो के channel के पले लिस्ट पर जाकर वीडियो देख सकते हैं और आप अच्छा से अच्छा notes और अच्छा से अच्छा content आपको दिया जा रहा है आप वहां से notes से बना कर अच्छे से अच्छे तयारी कर सकते हैं 10 no. request leito west की का संधी किन देशों के बीच होई ब्रेश्ट लीटो वस्क की संधी किन देशों की बीच होई आफसन ए है रूस और इटली आफसन नमबर बी है रूस और फ्रांस और आफसन नमबर सी है रूस और इंग्लेंट आफसन नमबर डी है रूस और जर्मनी तो रूस और जर्मनी के बीच ये संदी हुई थी इसलिए इसका आफसन नमबर D राइट हो जाएगा अगला परश्ण 11 नमबर में रूस का पहला समाजवादी कौन था रूस का पहला समाजवादी कौन था आफसन A है इस्टालीन और आफसन नमबर B है पलेखानो और आफसन नमबर C है लेनिन और आफसन नमबर D है टालश्टाइ तो ग्यारा का सही आफसन जो है आफसन नमबर B राइट हो जाएगा फले खानो प्रश्ट नमबर 12 रास पुतिन कौन है रास पुतिन कौन है ओफिसन नमबर A है भरष्ट पादरी ओफिसन नमबर B है वैज्ञानिक और ओफिसन नमबर C है समाज सुधारक और ओफिसन नमबर D है दारशनिक तो 12 का option जो होगा वो option नमबर A सही हो जाएगा भरश्ण पादरी, राज पुतीन कोण था, भरश्ण पादरी था परश्ण नमबर 13, नई आर्थिक निति कब लागू हुई नई आर्थिक निति कब लागू हुई 1921 सिस्वी, option B है 1923 इसलिए इसका option number A राइट हो जाएगा अगला परशने चौदो नमबर नमबर में दास केपिटल की रचना किसने की थी? Option number A है एंजेलस ने और option number B है दोस्तो वस्की ने और option number C है टालर स्टाइ ने और option number D है कारल मास्क ने दास केपिटल की रचना मौश्ट भी भी आई कोश्चन है ये भी दास केपिटल की रचना किसने की थी? तो कारल मास्क ने की थी इसलिए इसका option number D राइट हो जाएगा अगला परशन पंदर नमबर रूस के समराट को क्या कहा जाता है? रूस के समराट को क्या कहा जाता है? option number A है फराओ, option number B है जार, option number C है राजा और option number D है रजेंट पंदर नमबर तो अभी पूछा गया है के जार का अर्थ रूस में क्या होता है? तो वहां का समराट इसी परशन को फिर घुमा के पूछा गया कि रूस के समराट को क्या कहा जाता है? तो इसलिए इसका जार, option number B, right हो जाएगा अगला परशन है, 16 नमबर में, मजदूर दिवस कब मनाय जाता है option A है, एक अपरील, option number B है, एक मई, और option number C है, 15 अपरील और option number D है, आठ मार्च तो मजदूर दिवस 16 नमबर मजदूर दिवस जो है वो मनाय जाता है एक मही को इसलिए इसका ओफसन नमबर A, B जो है राइड हो जाएगा अगला परशने 17 नमबर में अंतराष्टिय महिला दिवस कब मनाया जाता है अंतराष्टिय महिला दिवस ओफसन A है 8 जून ओफसन नमबर B है 1 दिसंबर और ओफसन नमबर C है 15 अपरील ओफसन नमबर D है 8 मार्च अंतराष्टिय महिला दिवस कब मनाया जाता है तो 8 मार्च क अंतराश्ट्य महिला दिवस बनाए जाता है इसलिए इसका आफसन नमबर D राइट हो जाएगा अगला परशने 18 नमबर में समाजवादियों की बाइबिल किसे कहा जाता है समाजवादियों की बाइबिल किसे कहा जाता है समाजवादियों की बाइवल किसे कहा जाता है 18 नमबर तो दास कैपिटल को कहा जाता है इसलिए इसका आफसन नमबर A राइट हो जाएगा अगला परशने 9 नमबर में 19 नमबर में कारल मास्क ने किसके साथ मिलकर कम्यूनिष्ट घोसना पत्र परकाशित किया था आफसन A है जेन आफसन नमबर B है दोस्तो वसकी आफसन नमबर C है एंजीलस और आफसन नमबर D है टालस्टाई तो 19 का आफसन नमबर C राइट हो पत्नी जरीना किस देश की राजकुमारी थी जार निकोलस द्यूतिय की पत्नी जरीना किस देश की राजकुमारी थी आफसन A है इटली आफसन नमबर B है फ्रांस आफसन नमबर C है जर्मनी आफसन नमबर D है आस्ट्रेलिया तो इसका सही आफसन नमबर D है आस्ट्रेलिय